हेले दोस्तों, वेलकम बाक टू दू दू चटपर्ट टीवी, आज की वीडियो में मैं अन्बॉक्स और टेस्ट करने वाला हूँ इंडिया की सबसे बेस्ट साइंस केमिस्ट्री किट जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो तो के लिए दोस्तों, इसकी करते हैं अन्बॉक्सिंग और देखते हैं इसके अंदर हमें कौन से-कौन से एक्सपरिमेंट्स करने को मिलते हैं मुझे ऐसा लगता ही कि दोस्तों, यह किट इंडिया के अंदर बहुत ही ज़्यादा फेमस है यह किट आसानी से आपको मार्केट में नहीं मिलेगी तो इसे मैंने खरीदा था Amazon से तो यह देख सकते हो, 17 December को मैंने इसे खरीदा था इसका प्राइज है 944 रूपीज तो इसका पूरा नाम है कुटुहल केमेस्ट्री एक्सपरिमेंट किट फर स्टूडेंट्स तो गाइस मैं इसे आज भी चेक कर पा रहा हूँ तो यहाँ पर देख सकते हो, Amazon पर currently unavailable दिखा रहा है, यानि कि यह out of stock हो चुकी है मैं इसलिए सोच रहा था कि यह kit काफी ज़्यादा famous है इंडिया के अंदर जैसे ही stock में आती है, फिर वापस 2-3 दिन में इसका stock हतम हो जाता है वापस यह currently unavailable ही दिखाता है यहाँ पर तो गाइस जैसे ही stock में आती है, आप इस kit को खरीद सकते हो इसका link मैं नीचे description में दे दूँगा, वहाँ से जाकर आप इस chemistry kit for students को बहुत ही आसान तरीके से खरीद भी सकते हो तो चलिए दोस्तों बिनावक्त वेश किया फटाफट से इसकी कर लेते हैं unboxing और देखते हैं इसके अंदर हमें कौन से कौन से experiments करने को मिलते हैं तो box देख सकते हो इस तरह के box packing में आ जाती है यह तो यहाँ पर लिखा है be a scientist do over 20 different chemical reaction to explore chemistry तो इस तरह के सारी चीज़े मिल जाती हैं हमें इस kit के अंदर तो यहाँ पर कुछ warning भी लिखा हुआ है मैं warning भी आपको पढ़के बता देता हूँ the kit contains several chemicals, glassware, micro burner and other experimentation material keep the kit away from children under 10 years यानि कि यह kit 10 साल के नीचे के बचों के लिए बिल्कुल भी नहीं बनाई गई है तो चलिए इसे यहाँ से open कर लेता हूँ मैं इसका brand name भी बता देता हूँ इसका brand name है kutu hell इसे मैं यहाँ से open कर लेता हूँ दोस्तों आपने अभी तक chatbot toy tv को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से subscribe करना, साथ में bell icon में दबा देना और all notifications को भी जरूर sound कर देना ताकि मैं जबी भी नई वीडियो डाले हूँ वो वीडियो आपको जल्दी से मिल सके तो सबसे उपर हमें पहले ही मिल जाती है इसकी एक user manual यहाँ पर लिखा है understand chemistry by performing experiments chemistry kit for students तो इसे open करके भी देख लेते हैं oh my god guys देख सकते हो कुछ ज़्यादा ही experiments करने को मिलते है यार इस book के अंदर हमें बहुत ही बड़ी book है तो इसे रखते हैं side में देख सकते हो कुछ ज़्यादा ही चीज़े मिलती है हमें इसके अंदर experiments करने को यार मैंने तो बिल्कुल भी नहीं सोचा था इसके अंदर इतनी ज़्यादा चीज़े मिलेगी तो एक एक करके सारी चीज़े देख लेते हैं इसके अंदर हमें क्या क्या चीज़े मिली हैं और कौन से कौन से chemicals मिले experiments करने के लिए तो यह ले लेता हूँ packet में सबसे उपर तो यहाँ पर लिखा है इसके अंदर है tissue paper, cotton, rubber cork, filter paper, red litmus, blue litmus, ph paper, toothpick, hand gloves तो इसे open भी कर देता हूँ हमें क्या सच में इसमें इतनी धेर सारी चीज़ें दी गई है या नहीं देख लेते हैं आ यार लगतो रहा है बहुत ज़्यादा चीज़ें इस packet के अंदर देख सकते हो गईस तो इसे रख देते हैं साइड में तो यह एक beaker मिला है हमें इस beaker के अंदर कुछ caps नज़रा रहे हैं इसे भी रख देते हैं साइड में सारी चीज़ें निकाल कर मैं आपको जल्दी जल्दी से बता देता हूँ तो इसके अंदर यह है conical flask पूरी तरीके से एक glass का है बहुत यह अच्छी quality लग रही है और यह सारी चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ जल्दी जल्दी से यह है lap solvent micro burner भी मिलता है हमें इसके अंदर यह क्या है hydrochloric acid nitric acid sodium hydrochloride यह liquid form में नहीं है यार मैं आपको बता देता हूँ इसे open करके भी शायद इसके अंदर हमें कुछ water वगेरा मिलाना होता है तो यह liquid form में तो नहीं है तो और भी चीज़े हैं मैं आपको बता देता हूँ जल्दी जल्दी से उसके बाद में देखेंगे हम कौन सा experiments कर सकते हैं इसके अंदर sodium carbonate और यह है sodium hydroxide methyl orange zinc nitrate यह है formal dehyde citric acid ammonium chloride calcium chloride यार इतनी ज़्यादा चीज़ें दे रखियें इन लोगे ने मैं क्या ही बता हूँ zinc sulfate और इसके अंदर कुछ wires नजर आ रहे हैं और कुछ LED है और एक zinc plate है एक copper plate है यहाँ पर कुछ LED lights है sugar copper turnings यह क्या चीज़ है यार मैं पहली बार सुन रहा हूँ देखते हैं इसे copper की छोटी-छोटी pieces है तो इसे किस लिए यूज़ करते हैं मुझे तो कुछ idea नहीं है गाइस इसकी user manual में ही पढ़ना होगा हमें calcium hydroxide यह है resourcinol magnesium magnesium strip potassium permagnet phenolpethylene यार मैं अगर कोई pronunciation wrong बता रहा हूँ तो गाइस मुझे mark कर देना यार क्यूंकि यह सारी चीज़े मैं first time देख रहा हूँ sodium carbonate यह है sodium bicarbonate यहाँ पर देख सकते हो गाइस यह है हमारी test tube और सारी की सारी hard glass से बनाई गई है बहुत ही अच्छी quality होती है hard glass से बनाई गई test tubes की चार test tubes भी मिलती है हमें इसे ध्यान से रख देता हूँ यार मैं side में संभाल कर और भी चीज़े हैं यहाँ से निकाल लेते हैं सारी चीज़े test tube clean करने के लिए एक brush भी मिलता है में वाँ भी मज़ा आ गया यार यह चीज़ क्या है गाइस मुझे बिल्कुल भी idea नहीं है अगर आपको पता है तो मुझे नीचे comment करके जरूर बता देना तो इसे भी रख देता है side में यह कुछ sticks नजर आ रही है दो sticks मिलती है में इस तरह की यह रहे दो sticks एक straw है एक funnel है यहाँ पर शायद यह भी test tube ही होगी इसे मिकाल कर देख लेते हैं लगता है मेरे को यह बड़ी वाली test tube है काफी अच्छी तरीके से पैक किया है इन लोगों ने आ गाइस देख सकते हो बहुत ही बड़ी test tube है यार यह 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 भी glass की है पूरी तरीके से लगता है यह है dropper यह भी dropper है इसे dropper नहीं कहते है गाइस तो user manual में देखता हूँ मैं इसे क्या बोलते है मुझे पता नहीं है इसे तो dropper बोलता है मुझे पता है तो इसे पास्टर पिपेट बोलते है मुझे पता नहीं था यार पहली बार देखा है मैंने उस चीज को यह ग्लास वाला stirrer बहुत ही मस्त क्वालिटी का है यार पूरी तरीके से ग्लास का बना हुआ है यह है stand और यह रहा इसका holder test tube stand है यह तो इस तरह से लगा दिया मैंने इसे तो चलिए दोस्तों भी इसकी user manual भी देख लेते हैं और इसके अंदर देखूंगा मैं कौनसे कौनसे experiments हमें करने को मिलते हैं तो इसे लगा देते हैं यार side में यह रहा दोस्तों इसका index यहां पर सारी चीज़े लिखी गई है हम कितने experiments कर सकते हैं इसके अंदर तो यहां पर लिखा है 22 से भी जादा experiments कर सकते हैं हम इस kit को use करके तो guys यहां पर देख सकते हो कितने बड़े-बड़े experiments के नाम लिखे गए यार मैं इन सारी चीज़ों का भी पढ़ दूँगा तो काफी जादा लंबी चोड़ी वीडियो बन जाएगी तो guys मैं यहां पर इस तरह से रख रहा हूँ आप अगर चाओ तो इस वीडियो को pause करके सारे experiments के नाम पढ़ सकते हो तो मैं आपको करीब से भी दिखा देता हूँ तो guys आप अगर इसे pause करेगो तो सारे experiments के नाम आपको नजर आ जाएंगे तो इस experiment book के अंदर मुझे एक और चीज अच्छी लगी मैं आपको बताता हूँ guys काफी चीज़ें अच्छी detailing में दी गई है इसके अंदर हमें कौन सा experiment किस तरह से करना है और यह देख सकते हो यह रहा इसका last page यहाँ पर हमें एक periodic table भी मिल जाता है बहुत कुछ सीखने को मिल सकता है यार हमें इस book से तो दोस्तों यह थी हमारी science kit की unboxing यह था part 1 वाला वीडियो guys मैं इसका part 2 वाला वीडियो भी लाऊँगा उसके अंदर आपको बताऊँगा कि micro burner किस तरह से use कर सकते हैं यह रहा micro burner और यह रहा इसका lap solvent इसे डाल कर इस micro burner को किस सरा से use करना है और भी कुछ experiments मैं आपको बताने वाला हूँ next वाली वीडियो में guys वो वीडियो आज शाम को या फिर कल शाम को मैं upload कर दूगा तो उस वीडियो का नाम रहेगा best chemistry kit for students part 2 तो यह वीडियो है part 1 guys आज की वीडियो आपको अच्छी लेगी तो इस वीडियो पर जरूर से like भी करते ना नीचे comment करके भी जरूर से बता देना आपको यह chemistry kit कैसी लेगी तो चलिए दोस्तों अभी हम दे देते हैं shout out कर मैंने एक बहुत ही बड़ी bullet train की वीडियो डाली थी यश गोस्वामी, मनिश सोनी, कौशिक, केवल चंद्राकर, संजीता, कौशल शर्मा, टाइगर गेमर, रोहित, रितेश कुमार, प्रग्यान कुमार, सनी फैक्स ताइक्यू दोस्तों इतने अच्छे कमेंट करने के लिए और दोस्तों आपको भी चाहिए shout out तो इस वीडियो पर कर दीजे, like, नीचे कर दीजे, comment, कमेंट करने के बाद आपका नाम भी ज़रू सो type करते है ना दोस्तों ताकि मैं आपको ही shout out दे सकूँ तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो यही पर होती है, खतम मिलता आप समय नेक्ट वाली वीडियो में और कुछ धमाक के दार इसी तरह के science experiments kit के साथ, तब तक के लिए, bye दोस्तों